प्रत्याशी मेंका गांधी आज अपना नामंकन बरेंगी नामंकन से पहले वो हवन करेंगी इसके साथ ही वो एक डोट शो भी करेंगी नामंकन के दौरान कई बीजेपी के बड़े दिगज़ों के होने की बात सामने आई है इस वक्त की बड़ी खबर सुल्तानपुर से झाल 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 स्वक्त की बड़ी खबर सुल्तानपुर से जहां बीजेपी प्रत्याशी मेंका गांधी आज अपना नामंकन बरने जा रहे हैं बीजेपी के कई दिगज़ नेता उनके साथ नामंकर में शामिल होंगे आपको बता दे कि सुल्तानपुर से मेंका गांधी पहली बार प्रत्याशी के तौर पर उत्री है इससे पहले उनके बेटे वरुन गांधी सुल्तानपुर सीर से चुनाव लड़ चुके हैं झाल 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 इस कबर पर ज्यादर जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं समाधाता सुरेश दुबे जी सुरेश मेंका गांधी आज अपना नामंकर दाखिल करने जारी है क्या कुछ अपडेट है आपके पास जी आपको बताना चाहेंगे ये सुम्तानपूर में जिस तरीके से मेंका गांधी अपने रोड़ सो के लिए निकली है पूरी तरीके से सहर की जो यातायाद ब्यवस्था है वो बिगड़ चुकी है और आम जन्मानस जो है वो पूरी तरीके से बेहाल हो चुका है जी सुरेश सुरक्षा के क्या कुछ इंतजाम किये गए है पुलिस द्वारा जो भी सुरक्षा दी गई है वो जो महाद जिल्या धिकारी के कारयाले के परिसर की तरफ जो जहां पर इनका नामंकन होना है उधर ही पूरी विवस्था दी गई है और जब कि जहां से रोड़ स के साथ जी बताना चारेंगे जिस तरीके से जनता का इनके पक्ष में रुजान जा रहा है वो बहुत सारी तादात में जनता इनके समक्ष जो है पहुँच चुकी है इनके रोड़ सो में सामिल हो रही है और मालाओं फूल के साथ इनका जो है स्वाजत किया जा रहा है जी क प्रमाम जानकारी के लिए आपका शुक्रिया सुरेश इस वक्ती बड़ी खबर सुल्तान पुर से जहां मेनका गांधी आज अपना नामंकन भनने जा रहे हैं इसके साथ ही वो एक रोट शो भी करेंगी नामंकन के दौरान कई बड़े बीज़ीपी नेताओं उनके साथ रहे हैं